Hello everyone, welcome to all of you. कैसे हैं आप लोग? सो, Bihar लोक सेवा आयोग BPSCAssistantEngineer सात बीस का रिजल्ट आ चुका है, सबका रिजल्ट आ चुका है, फाइनल रिजल्ट सबका दे दिया। और कॉन्ग्रेचुलेशंस टू एवरी एस्पिरेंट। लंबा समय का इंतजार था, लॉन्ग वेट के बाद फाइनली सभी रिजल्ट आ चुकी है। Congratulations to every aspirant. So देखिए, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आप सभी का डाउट क्लियर करूंगा, Cut-Off Analysis करके बताऊंगा, है ना, कि एक्चुअली में कितना नंबर क्या कैसे क्या गया है, जिस पर सिलेक्शन हुआ है किस कैटेगरी में, ये चीज कैसे कैलकुलेट होगी, ये चीज मैं आपको सिखा रहा हूं यहाँ पे। सुनिए, बहुत सारा बात है मार्केट के अंदर, सब कुछ आप लोग सुन रहे होंगे, सब देख रहे होंगे, ठीक है, लेकिन मैं अब Cut-Off Analysis बताऊंगा, उसको देखने के बाद आप जज करना कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। तो देखिए, ये वाला जो वैकेंसी था, ये वाला वैकेंसी में लगभग एक सौ बिरानवे पोस्ट था, 192 पोस्ट के लिए ये रिक्रूटमेंट था, है ना। तो इसी के अकॉर्डिंग कट ऑफ बताऊंगा। आने वाला जो रिक्रूटमेंट है, जो भी अपकमिंग है, आज ना कल, आपने देखा होगा रोस्टर वाला चार्ट, उसमें बहुत सारा वैकेंसी खाली था, तो आने वाला रिक्रूटमेंट कहीं ना कहीं 800 प्लस में है। तो फिर आप प्रोपोर्शन लगा लेना कि क्या आसपास कट ऑफ आने वाले वैकेंसी हो सकती है। इस वाले वैकेंसी में भी वो 25-75 जो अपना गेम है वो चीज था इसमें भी, है ना, 25-75। और, और मैं आपको बता दूं, एक एक कैंडिडेट को 25% तक का भी वेटेज मिला है, मतलब ओवरऑल 25 नंबर भी मिला है एक एक कैंडिडेट को, मतलब टोटल कंप्लीट 5 वर्षों का भी वेटेज मिला है एक एक को, तब जाके ये रिजल्ट डेवलप की गई है। क्लियर? अब सुनिए कट ऑफ, देखिए कैसे कैलकुलेट होगी कट ऑफ। अच्छा, इससे पहले congratulations to our dear student Anjali Kumari, get selected in this particular recruitment. Congratulations, many many congratulations to her. सुनिए, देखिए ये जो कट ऑफ का एनालिसिस है, आप लोग सब कमेंट करोगे बहुत सारा, मैं जानता हूं, तो भाई मैं क्या करूं इसमें, ओके। तो देखिए, अनरिजर्व्ड के लिए कितना गया, 52.073। ये जो 52.073 है, सुनना, मैं आपको कैलकुलेशन करने का टेक्निक बता रहा हूं, ये परसेंटेज में है, ये कितने में से देखा जा रहा है, परसेंटेज ऑब्वियसली 100 में से देखा जाएगा। क्लियर है? तो देखिए, मान लो आप फ्रेशर स्टूडेंट हो, लेट सपोज कि यू आर फ्रेशर, सुनिएगा चीजों को, आप फ्रेशर हो, इसमें तो ये जो कट ऑफ प्रिपेयर की गई है तो इसमें कॉन्ट्रेक्चुअल वाले फ्रेशर सभी स्टूडेंट हैं, जो भी है सब स्टूडेंट हैं, लेकिन कंसिडर कि you as a fresher, let suppose, तो क्या होगा आपको, अगर आप जनरल कैटेगरी में हो, अनरिजर्व्ड कैटेगरी में, मेल हो, लड़के हो, बॉय, तो आपको इस पर्टिकुलर कट ऑफ को क्लियर करने के लिए कितना लाना होगा, मैं मार्क्स बताऊंगा। तो देखो, सबसे पहले तो एक चीज ये जान लो, टोटल कितना नंबर के एग्जाम है, 400 नंबर के एग्जाम आप दोगे, सभी देंगे, कॉन्ट्रेक्चुअल वाले भी देंगे और आप भी दोगे। कितना दोगे? 400 नंबर के एग्जाम। तो आप सबसे पहले क्या करिए, देखिए यहाँ पे जितने भी परसेंटेज लिखे हुए हैं ना, उस परसेंटेज के हिसाब से कितना मार्क लाना होगा 400 में से, ये कैसे कैलकुलेट करोगे, ये टेक्निक मैं अभी बता रहा हूं, अपने हिसाब से कैलकुलेट करके देख लेना। देखिए एक परसेंटेज का मैं कैलकुलेट करके दिखा रहा हूं। अब क्या करो, सबसे पहले ये 400 गुना क्या कर दो, 52.073 डिवाइडेड बाई 100, इतना सबसे पहले कर दिया, तो कितना आ रहा है देखिए, मतलब ये आ गया आपका, एक मिनट, सीधा सीधा 4 गुना 52.073 डिवाइडेड बाई 1, तो ये आ जा रहा आपका 208 नंबर, सिंपली 208.292 इतना मार्क्स ये आ जा रही है। देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब देखिए, अब यहां पे हम नियम लगाएंगे 25 और 75 वाला। तो सुनिए, जो फ्रेशर है उसके लिए ये 25 नहीं है, जो फ्रेशर है उसके लिए ये 25 नहीं है। तो फ्रेशर को अगर क्लियर करना होगा, है ना, फ्रेशर को अगर क्लियर करना होता तो इस परसेंटेज पे, ठीक है, मतलब कि फ्रेशर, फ्रेशर भी एग्जाम दिया है कोई और उसका ये बावन पॉइंट जीरो सेवन थ्री परसेंटेज हो अनरिजर्व कैटेगरी में, तो उसके लिए कितना नंबर चाहिए होता, ये चीज मैं अब बता रहा हूं। तो सुनिए, सुनिए, सिंपल सी बात है, ये जो 208 है पॉइंट टू नाइन टू, इसको डिवाइड कर दीजिए 0.75 से, इसको डिवाइड कर दोगे जब 0.75 से तो कितना आ गया 277.72 मार्क्स, दो सौ सतहत्तर पॉइंट बहत्तर, दो सौ सतहत्तर पॉइंट सेवन टू इतना मार्क्स। कहने का मतलब है कि अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं, लड़के हैं, एक सौ बिरानवे पोस्ट पर ही एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसी के लिए रिक्रूटमेंट हुआ था, और अगर आप लड़के हैं, फ्रेशर हैं, नील एकदम पूरा ब्लैंक, फ्रेशर है, नील है, अगर आप 277 से ज्यादा लाए हैं, 278 भी अगर लाए हैं, तो आपका सिलेक्शन हुआ है इस पर्टिकुलर एग्जाम में। कितने में से लाना है इतना, दो सौ सतहत्तर अस्सी, चार सौ में से आपको लाना कितने में से है ये टोटल 400 में से। सो मान लीजिए कितना भी कट ऑफ इंप्रूव होगा तो इतना बल्क में अगर वैकेंसी आएगा, और देखिए सबसे ज्यादा तो ये जनरल के लिए ही अपना इस पर्टिकुलर रिक्रूटमेंट में आप देखेंगे सबसे ज्यादा जनरल के लिए ही है, उससे बाकी सबके लिए कम है। आप देखेंगे अनरिजर्व फीमेल 43%, तो बहनों के लिए तो और आसान है, easily, easily you can attempt, easily you can clear this particular examination. Just थोड़ा सा अपने को कंसंट्रेट होके, फोकस्ड होके स्टडी करनी होगी और कुछ नहीं। पढ़ना तो होगा, जब तक आप पढ़ोगे नहीं सही से तो एग्जाम कैसे क्लियर होगा दोस्त, है ना। तो पढ़ना होगा। बाकी सब में आपका टफ देखिए 48%, 40%, 43%, 31% कितना कम रहा होगा। चलिए वो भी कैलकुलेट करके देख लेते हैं। जैसे कि 40% का बात कर रहा है तो व्हाट इज दिस 40%, तो 400 गुना 40% कहने का मतलब है 0.4 है ना, 160, 160 को डिवाइड कर दीजिए 0.75 से, मतलब जो 40% कटअप गया है, है ना, जैसे ईडब्ल्यूएस फीमेल में या ईडब्ल्यूएस में चलिए 48% चला गया, ईडब्ल्यूएस फीमेल का जैसे 40% गया मतलब 213 नंबर 400 में से। तो भाइयों बहनों कम से कम इतना तो स्कोर करना होगा ना, इतना पिन पॉइंटेड स्टडी तो करना होगा ना। ए लेवल पे रिक्रूटमेंट हो रही है, हलवा थोड़ी ना है, पढ़ना होगा, पढ़ के जाएंगे, सिलेक्शन होगा। और जैसे कि आज, आजकल अभी जैसे कि BPSC का पैटर्न हो रखा है, अगर उल्ट और नेगेटिव मार्किंग इंट्रोड्यूस कर दिया तब तो और भी ये कटअप कम हो सकती है। और जब वैकेंसी अगर बल्क में आएगी तो डेफिनेटली ये कम हो सकती है, एक अनुमान लगा रहा हूं, मान लो नहीं हो रही है तो इतना तो जाए, या इससे 1-2% और बढ़ेगा भी अगर ज्यादा वेरिएशन फ्लक्चुएशन नहीं होता इन सब चीजों में। सोचिए, दिमाग लगाने वाली चीज है। अगर 1-2% कुछ परसेंट बढ़ा भी अगर, तो भी क्या, मैं आपको बता दूं इसमें ऐसा नहीं है कि 25 टोटल, टोटल का टोटल 25% नहीं मिला है, मतलब 25 मार्क नहीं मिला है, मिला है, उस रिजल्ट को कंसिडर करके ये कटअप गया है, समझ रहे हैं। तो थोड़ा निकलिए भ्रम से, पढ़ाई कीजिए, अपने ऊपर फोकस कीजिए, definitely you are going to be recruited, you are going to be selected. So हमारे पास लक्ष्य बैच है डेडिकेटेड, हम यहाँ पे क्लासेस चला रहे हैं फॉर BPSC AE अपकमिंग रिक्रूटमेंट। जब भी आए मेरे को वैकेंसी, जब भी आए मेरे को एग्जाम निकालनी है। बाकी फिलहाल मार्च में होली के टाइम पे हम भी आ रहे हैं Bihar, है ना। तब तक अगर देखेंगे अगर कुछ प्लस माइनस इधर उधर हो रखा होगा तो सब लोग मिलके चलेंगे भी BPSC ऑफिस को। हर तरीके से सपोर्ट रहेगा दोस्तों हमारा आप सभी के लिए। सो मैं आप सभी को इनवाइट करता हूं, वेलकम, सपोर्ट कीजिए अपने यहाँ के कोचिंग को, join in our dedicated classroom program BPSC AE upcoming recruitment Lakshya batch. Complete class इसमें आपको अवेलेबल होगी। इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे आप लोगों ने देख रखा होगा। अगर कोई डिटेल जानकारी चाहिए देन कॉन्टैक्ट करिए in given number. Rahul sir, Shubham sir, Sandeep sir सब फोन उठाएंगे, आपको एक्सप्लेन कर देंगे चीजों को। Link provided in description below. All the best. जय हिंद, जय Bihar. Thank you very much.